एक्जाम्पल 12.3 फॉस्ट पार्थ है ये टू पार्थ में दिया हुआ ए पार्थ बी पार्थ फॉस्ट पार्थ में कर रहा है हाउ मच्छ करेंट विल अनलेक्टिक बल्ब ड्रॉब फ्रम आ 220 वोल्ट सोर्स एक बल्ब है जिसके फिलामेंट के रेजिस्टेंस का वैलू है 1200 वो और वो जिस सोर्स से जल रहा है उसका वोल्टेज है 220 वोल्ट तीक है अब उसमें करन कितना पास होगा दूसरे पार्थ के गोशन में हाँ मज करेंट गिल ऐनória aucunलेक्तिक हीतर के रगवाल गॉयल सोग द्रॉब फर्मेरीं कितना पास होगा यानि दोनों पार्थ में ही हमको के टेअ सौंड के वैलो को निकालना है तो फɑस्ट पार्थ से स्टार्थ करते हैं गीवन लेक्षा पस पार्ट का गिवन, पोटेंशल डिफ्रेंस यह वोल्टेज इक्वस्टू 220 वोल्ट, यहां से लिखते हैं 220 वोल्ट, रेजिस्टेंस का वैलू दिया हो, 1200 ओम, लिखते है 1200 ओम, एकोडिंग टो ओम्स लो, V इक्वस्टू आई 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 से, आई का फर्मुला निकाल लेंगे, आई को यहीं चोड़ देंगे, आई को इसके नीचे लेके चले जाएंगे, तो फर्मुला क्या बन जाएगा, V upon R equals to I, उसको हम लोग पोजिटिव वैलिम में लिखते हैंगे, I equals to V upon R, और बस अब इसमें value को put कर देंगे, V का value यहां से, और R का value यहां से, लिखते हैंगे, फिर solve कर देंगे, solve करने के बाद current का unit लगा देंगे, देखें यहाँ पर 220V upon 1200 ohm, यहाँ से ले लिए, 220V यहाँ से ले लिए, दोनों को solve कर दिए, solve करने के बाद current का unit लगा देंगे, ओके, first part आपका हो गया, second part, यह दि आपको वीडियो पसंद आए, तो like कर दिजेगा, और आगे के वीडियो को देखने के लिए, subscribe कर दिजेगा, potential difference, 220V, same है, लिख दिए, resistance का value, 100 ohm, यहां लिख दिए, formula दोनों same ही, use कर रहे हैं, यहां, यहां same formula, यहां और यहां same formula, यहां भी हम लोग same ही चीज निकाल रहे हैं, current, अब value यहां से लिख देंगे, 220V and 100 ohm, 100 ohm, दोनों को solve किये, and current का unit लिख दिए, okay, clear,